हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप लोगों को SUPRIYA EDUCATION HUB YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग सॉल्व करेंगे Maths honours का जो पेपर वन बिहार यूनिवर्सिटी के तरफ से जारी किया गया है उसका 41 से लेकर 70 तक, एक से लेकर 20 तक मैं एक लेक्चर में कंप्लीट करवाई हुई हूँ और 21 से लेकर 40 तक दूसरे लेक्चर में। आज के वीडियो में हम लोग 30 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे 41 से लेकर 70 तक। देखिए आज मैं आप लोगों को पेन पेपर में नहीं बता रही हूँ क्योंकि उसमें बताने में बहुत सारे प्रॉब्लम होता है, उसमें वीडियो अच्छा नहीं बन पाता है। अगर देखिए इसमें मैं आप लोगों को समझाऊँ, अगर फिर भी नहीं समझ में आता है कोई क्वेश्चन तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा, तो पेज और कॉपी और पेज में मैं पढ़ा बता दूंगी आप लोग को अच्छे से डिटेल में। तो जो क्वेश्चन आप लोगों को प्रॉब्लम होगा वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, क्योंकि मैं इस सभी का सभी क्वेश्चन उसमें बनाऊंगी तो मुझे बहुत उसमें बहुत टाइम जाता है और बहुत मेहनत भी लगता है। तो आप लोग थोड़ा सा देखिएगा, जो प्रॉब्लम होगा बस कमेंट कर दीजिएगा, बस जो जो क्वेश्चन कमेंट कीजिएगा उसी क्वेश्चन को मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूँगी। इसमें भी मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश पूरी कोशिश करूँगी, लेकिन फिर भी अगर नहीं समझ में आया तो आप लोग कमेंट कर सकते हो। देखिए 41 नंबर क्वेश्चन क्या है, which of the following statement is true. चार ऑप्शन दिया हुआ है और चारों ऑप्शन में से पूछा जा रहा है हम लोगों से कौन सा ऑप्शन हम लोगों का ट्रू होगा। फर्स्ट हम लोगों का दे रहा है every equivalence relation is a partial ordering relation. तो सबसे पहले आप लोगों को इक्विवेलेंस रिलेशन और पार्शियली, पार्शियल ऑर्डरिंग रिलेशन के बारे में पता होना चाहिए। देखिए इक्विवेलेंस रिलेशन वो होता है जो रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव तीनों कंडीशन को सेटिस्फाई करता है, वो आप लोगों का होता है इक्विवेलेंस रिलेशन। और देखिए पार्शियल ऑर्डरिंग रिलेशन वो होता है जो हम लोगों का रिफ्लेक्सिव, एंटी सिमेट्रिक और हम लोगों का ट्रांजिटिव को सेटिस्फाई करता है। तो ज़रूरी नहीं है जितना का जितना रिफ्लेक्सिव रिलेशन होगा सभी के सभी पार्शियल ऑर्डरिंग रिलेशन होंगे। ओके, तो हम लोग का फर्स्ट जो ऑप्शन है वो गलत है। मैं दोनों का कंडीशन बता दी, दोनों क्या होता है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। देखिए सेकेंड हम लोग का है number of relation from A है हम लोग का एक्स वाई जेड और बी हम लोग का one two is two is sixty four. देखिए एक्स वाई कोई भी नंबर दिया हुआ है वन टू से कोई मतलब नहीं है, बस उसमें हम लोग का नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितना है उससे मतलब है। देखिए ए में हम लोग का नंबर ऑफ एलिमेंट्स तीन है और बी में नंबर ऑफ एलिमेंट्स दो है, तो हम लोग का ए क्रॉस बी में नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितना आएंगे, तीन गुने दो मतलब हम लोग का छः आएगा। और हम लोग का नंबर ऑफ रिलेशन क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ पावर सेट, उसका फॉर्मूला क्या होता है हम लोग का टू के पावर एन, तो टू के पावर हम लोग का सिक्स क्या हो जाएगा, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौंसठ, मतलब ऑप्शन नंबर बी जो है वो हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। समझ में आ गया क्या है। ऑप्शन नंबर ए गलत है क्योंकि इक्विवेलेंस रिलेशन के लिए हम लोग को रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव देखना होता है, लेकिन पार्शियल ऑर्डरिंग, ऑर्डरिंग रिलेशन के लिए हम लोगों को रिफ्लेक्सिव, एंटी सिमेट्रिक और हम लोगों को ट्रांजिटिव देखना होता है। बहुत सारे स्टूडेंट को एंटी सिमेट्रिक में डाउट होगा। देखिए एंटी सिमेट्रिक वो होता है अगर उसमें एक्स वाई प्रेजेंट है तो उसमें जैसे एक्स वाई प्रेजेंट है रिलेशन में तो वाई एक्स नहीं होना चाहिए, उसी को हम लोग बोलते हैं एंटी सिमेट्रिक। बातें समझ में आई। चलिए ऑप्शन नंबर ए भी आप लोगों का क्लियर हो गया, ऑप्शन नंबर बी भी क्लियर हो गया। नंबर ऑफ रिलेशन बताना था, ए, ए में तीन है, बी में दो है, तो हम लोग का ए क्रॉस बी में हम लोग का छः हो गया, तो नंबर ऑफ रिलेशन टू का पावर एन होता है, मतलब टू के पावर छः, टू के पावर छः मतलब चौंसठ, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है।
और ऑप्शन नंबर सी क्या है, every relation phi is reflexive. कल ही मैं बताई थी आप लोगों को, सॉरी एवरी के ऊपर ही एम्प्टी है, एम्प्टी रिलेशन कोई हम लोग का एक रिलेशन है एस इक्वल टू फाइव है जो वो रिफ्लेक्सिव नहीं हो सकता। कल ही, कल ही एक क्वेश्चन था जिसमें आप लोग को बताई थी अच्छे से एक्सप्लेन करके, क्योंकि देखिए फा-, ए, क्या बोलते हैं उसको, रिफ्लेक्सिव होने के लिए उसका ऑर्डर पेयर होना जरूरी है सेम नंबर के साथ, खुद के साथ। जैसे अगर जीरो है तो जीरो के साथ, वन है तो वन के साथ, लेकिन इसमें तो हम लोगों का एम्प्टी रिलेशन जो हम लोग का फाई है वो तो हम लोगों का किसी के साथ पेयर बना ही नहीं रहा है, तो हम लोगों का ये ऑप्शन नंबर सी जो है वो गलत है। तो हम लोग का 41 का ऑप्शन नंबर बी सही हुआ और ए बी सी तीनों के तीनों ऑप्शन मैं आप लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन कर दी हूँ ताकि आप लोगों को किसी भी प्रकार की कोई भी डाउट ना हो। देखिए 42 नंबर क्वेश्चन हम लोगों का क्या है, let A equal to one two three, define congruence X congruence Y. मतलब ए, जो हम लोग का रिलेशन डिफाइन कर रहा है वो डिफाइन कर रहा है एक्स डिवाइस, एक्स डिवाइड्स वाई को। तो हम लोग का वो जो रिलेशन डिफाइन कर रहा है ना इक्विवेलेंस, वो हम लोग का क्या है, reflexive but not a partial ordering, या फिर सिमेट्रिक, या फिर एन इक्विवेलेंस रिलेशन, या फिर हम लोगों का ए पार्शियल ऑर्डरिंग रिलेशन। तो देखिए हम लोग का इसका क्या होगा, देखिए इसका हम लोगों का होगा ए पार्शियल ऑर्डरिंग रिलेशन, मतलब 42 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। 41 का आप लोग जिस ऐसे स्टूडेंट जिनको सिर्फ आंसर से मतलब होता है, उनको सॉल्यूशन से कोई मतलब नहीं होता है, वो लोग सुन लीजिए। 41 का आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी और 42 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। देखिए 43 नंबर क्वेश्चन क्या है, देखिए 43 हम लोग का the universal relation A cross A on A is. देखिए यूनिवर्सल रिलेशन जो हम लोग का होता है ना ए क्रॉस ए, वो हम लोगों का एक इक्विवेलेंस रिलेशन होता है। तो 43 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। देखिए क्वेश्चन नंबर 44 क्या है हम लोगों का, 44 हम लोग का a partition of 1 2 3 4 5 is the family. देखिए चार ऑप्शन दिया हुआ है आप लोगों को और बता रहा है हम लोगों का इसका पार्शियन लिखने के लिए। तो देखिए मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, अगर कोई भी रिलेशन दिया हुआ है और उसका पार्शियन पूछ रहा है तो आप लोगों को ऐसा इसमें ऑप्शन सिलेक्ट करना होगा जिसका अगर हम लोग यूनियन लेंगे तो हम लोग को जो रिलेशन दिया हुआ है 1 2 3 4 5 वो हम लोग का आ जाए। तो देखिए आप लोग ऑप्शन नंबर ए में देखिएगा, सभी का यूनियन ले लीजिएगा तो क्या, क्या आएगा आप लोग को, ऑप्शन नंबर ए में सभी का यूनियन ले लीजिएगा तो 1 आएगा और 3 आएगा और 4 आएगा और 5 आएगा, 2 तो नहीं आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए गलत है। हम लोग का पार्शियन, हम लोग का कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, अगर हम लोग सभी का यूनियन लेते हैं तो हम लोग का जो रिलेशन दिया हुआ है 1 2 3 4 5 अगर ये आ जाता है तो हम लोग का वो ऑप्शन सही होगा। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी में अगर हम लोग इसका रिलेशन लेते हैं, पा-, यूनियन लेते हैं ऑप्शन नंबर बी का, तो हम लोग का क्या 5 1 2 3 4 5, तो हम लोग का एक ज़्यादा आ गया इसमें। और हम लोग ऑप्शन नंबर सी में देखते हैं तो 1 2 3 5 है, इसमें भी 4 नहीं आया। और ऑप्शन नंबर डी में देखिएगा, अगर ऑप्शन नंबर डी में सभी का यूनियन ले लीजिएगा आप लोग तो 1 2 3 4 5 आ जाएगा, जो कि हम लोगों का रिलेशन यही था 1 2 3 4 5। ऑप्शन नंबर डी का अगर यूनियन लेते हैं, यूनियन लेने का मतलब जितना एलिमेंट है सभी को सभी, सभी, सभी ले लेंगे हम लोग, ओके। तो क्वेश्चन नंबर 44 का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, करेक्ट होगा। अगर क्वेश्चन नंबर 44 आप लोगों को समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक करके मुझे बता दीजिए।
चलिए फोर्टी फोर हो गया। देखिए आप, आपके जितने नंबर ऑफ लाइक्स होते हैं ना, उतने मुझे लगता है उतने ही स्टूडेंट उस वीडियो को देखते हैं। आप लोग पार्ट टू के वीडियो को उतना शेयर नहीं किए थे जितना पार्ट वन के किए थे। पार्ट वन में लगभग पचास लाइक आ चुका है, लेकिन पार्ट टू में वही दस पंद्रह लाइक ही आया है। तो शायद आप लोगों को पूरा सोल्यूशन नहीं चाहिए, इसलिए आप लोग शेयर नहीं कर रहे हो। फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन क्या है, let R be an equivalence relation on the set one two three four five six given by, देखिए एक रिलेशन दिया हुआ है वो, और हम लोग को बताना है पार्शियल इंड्यूस बाय are. देखिए इसके लिए आप लोग को इक्विवेलेंस क्लास को समझना होगा। अगर आप लोग पार्शियन, पार्शियन समझना चाहते हो तो इसके लिए आप लोगों को इक्विवेलेंस क्लास का पौ-, जानना बहुत ज़रूरी होगा। तो इक्विवेलेंस क्लास आप लोगों को one two three four five six सभी का अलग-अलग लिखना होगा। आप लोग इक्विवेलेंस क्लास वन का लिखिएगा तो हम लोग का वन का इक्विवेलेंस क्लास होगा। इक्विवेलेंस क्लास कहने का मतलब हम लोगों का होता है जैसे वन किसके साथ रिलेटेड है, तो सबसे पहले आप लोग वन दे दीजिएगा और इक्विवेलेंस क्लास जो होता है वो हम लोग वो ब्रैकेट से हम लोग डिनोट करते हैं। कौन सा ब्रैकेट होता है वो, जो स्टार मिडिल तो नहीं होता है, मिडिल ब्रैकेट नहीं होता है वो बिग ब्रैकेट, हाँ बिग ब्रैकेट से उसको हम लोग डिनोट करते हैं। तो आप लोग वन लिख दीजिएगा और बिग ब्रैकेट से उसको बंद कर दीजिएगा। ओके, तो उसके बाद वन का हम लोग का इक्विवेलेंस क्लास होगा, मतलब वन किसके किसके साथ रिलेटेड है, तो आप लोग देख पाइएगा वन जो है वो वन के साथ रिलेटेड है और वन हम लोगों का किसी के साथ रिलेटेड नहीं है, तो वन का इक्विवेलेंस क्लास वन हो जाएगा। ओके, और किसी के साथ, और फाइव के भी साथ है, वन फाइव, वन वन के भी साथ है और वन फाइव के भी साथ है, और देखिए किसके साथ है, और किसी के साथ नहीं। तो आप लोग वन का इक्विवेलेंस क्लास लिख के उसका वन और फाइव लिख दीजिएगा एक जगह और रख दीजिएगा। उसके बाद टू का इक्विवेलेंस क्लास लिखिएगा। तो देखिए टू किसके किसके साथ है, टू हम लोगों का टू के साथ है और टू सिक्स के साथ है और टू और किसी के साथ नहीं है। तो टू का इक्विवेलेंस क्लास आप लोग टू और सिक्स लिख दीजिएगा। ओके, उसी तरीके से आप लोग थ्री लिखिएगा तो थ्री का इक्विवेलेंस क्लास कौन कौन हो जाएगा, तो थ्री का इक्विवेलेंस क्लास टू हो जाएगा और थ्री हो जाएगा और सिक्स हो जाएगा। थ्री का इक्विवेलेंस क्लास क्या हो गया हम लोग का, टू हो गया, थ्री हो गया और सिक्स हो गया। इसी तरीके से देख, देख लीजिएगा आप लोग, मैं कहीं कुछ बोलने में कुछ मैं छूट भी जाए तो आप लोग उसका ध्यान रखिएगा। फोर का इक्विवेलेंस क्लास देखिएगा तो फोर का क्या हो जाएगा, फोर फोर के साथ है और किसी के साथ नहीं है, तो फोर का हम लोग का फोर हो जाएगा। फिर आप लोग फाइव देखिएगा तो फाइव का किसके किसके साथ है, फाइव का हम लोगों का वन के साथ है, फाइव का हम लोग का फाइव के साथ है, और किसी के साथ है फाइव का नहीं, और किसी के साथ नहीं है। और उसके बाद सिक्स का देखिएगा तो सिक्स किसके साथ है, सिक्स का हम लोग का टू के साथ है और सिक्स का हम लोगों का सिक्स के साथ है। तो इसी तरीके से देखिए अगर आप लोगों को कोई टू सिक्स आया है और सी सिक्स टू आया है तो दोनों एक ही बात होता है। तो आप लोग सभी को जब देखिएगा तो आप लोगों को आंसर आएगा इसका क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव का वन। देखिए उसके बाद हम लोग क्या करते हैं पता है, जितना आप लोगों को आया इक्विवेलेंस क्लास, अगर सेम वाले को एक ले लेते हैं, जैसे अगर तीन का इक्विवेलेंस क्लास निकाले, तीन, तीन एलिमेंट का, वो जैसे टू का फाइव का सिक्स का, मैं ऐसे ही बोल रही हूँ, याद नहीं है मुझे किसका क्या निकाले हैं। ओके, वन का निकाले थे तो हम लोग का वन फाइव आया था, और जहाँ तक मुझे याद है वन का निकाले थे तो वन फाइव आया था, और टू का निकाले थे हम लोग तो हम लोग का टू और थ्री और सिक्स आया था। टू हम लोग का किसके किसके साथ आया? टू और थ्री और सिक्स आया था टू का। ओके, तो हम लोग टू का निकाले थे तो टू थ्री सिक्स आया था, और थ्री का निकाले थे तो थ्री टू सिक्स आया, थ्री का थ्री टू सिक्स आया था। तो थ्री टू सिक्स और टू थ्री सिक्स को लिख सकते हैं, एक, एक मतलब कि अदल बदल कर सकते हैं, उसको अरेंज कर सकते हैं सही से। और फोर का हम लोग का फोर आया था, फाइव का हम लोग का वन फाइव आया था, सिक्स का हम लोगों का टू सिक्स, सिक्स का शायद हम लोग का टू सिक्स आया था। ओके, तो आप लोगों को करना क्या होगा, आप लोग को सबसे पहले वन फाइव ले लीजिएगा, तो वन फाइव वाला कंप्लीट, फिर टू थ्री सिक्स ले लीजिएगा, उसके बाद आप लोग फोर ले लीजिएगा, और उसके बाद हाँ बस यही हम लोगों का हो जाएगा। और उस सभी का यूनियन ले लेंगे तो हम लोग का जो पार्शियन होगा उसी का रिलेशन हम लोग का हो जाएगा। I think आप लोग को ये नहीं समझ में आया होगा, मुझे लगता है शायद इसका मैं कॉपी में समझाऊंगी तब समझ में आएगा, लेकिन फिर भी मैं एक बार और फिर से कोशिश करती हूँ समझाने का। आप लोगों को सबसे पहले इसका इक्विवेलेंस रिलेशन जो दिया हुआ है ना, उसका इक्विवेलेंस क्लास लिखना होगा। One two three four five six सभी का इक्विवेलेंस क्लास लिखना होगा। इक्विवेलेंस क्लास आप लोग लिख लीजिएगा ना, तो उसके बाद जो भी आएगा ना सेम आएगा उसको हम लोग पी वन ले लीजिएगा, फिर दूसरा कोई एलिमेंट को पी टू ले लीजिएगा, फिर तीसरा कोई पी थ्री ले लीजिएगा। इसी तरीके से सारा लेके आप लोग बना लीजिएगा, तो आप लोग का ऑप्शन नंबर सी जो होगा ना वो करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव का। मैं इसे ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर सकती हूँ, और शायद मैं पेज में समझाऊँ तो शायद समझ में आ जाए, ऐसे समझ में आ गया होगा फिफ्टी परसेंट स्टूडेंट को। देखिए फोर्टी सिक्स क्या, the relation R is defined on the set of integer as x related to y if x plus y is even, which of the following statement is true. First option दिया हुआ है R is not an equivalence relation, second दिया हुआ है R is an equivalence relation having one equivalence class, third दिया हुआ है R is an equivalence relation having two equivalence class, और फोर्थ दिया हुआ है R is an equivalence relation having three equivalence class. तो हम लोगों का इसका आंसर होगा R is an equivalence relation having two equivalence class. तो फोर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। देखिए फोर्टी सेवन नंबर हम लोग का क्या है, if R is symmetric and transitive relation on a set A. अगर एक सेट में हम लोगों का सिमेट्रिक है और ट्रांजिटिव है, तो अगर आर रिफ्लेक्सिव हो जाता है तो हम लोग बोल सकते हैं इस प्रकार हम लोगों का इक्विवेलेंस सेट ए जो होगा हम लोगों का इक्विवेलेंस रिलेशन हो जाएगा। आर सिमेट्रिक तो था ही, ट्रांजिटिव भी था, था ही, तो रिफ्लेक्सिव ले लिए और बोल दिए hence as a is an equivalence relation. तो फोर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। फोर्टी एट के हम लोग का if R is an equivalence relation on a set A then R inverse. देखिए अगर आर हम लोग का इक्विवेलेंस रिलेशन है, मतलब कहने का मतलब है वो आर हम लोग का रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है और ट्रांजिटिव भी है, तो जब हम लोग आर इनवर्स लेंगे तो वो भी हम लोग का एक इक्विवेलेंस रिलेशन ही आएगा, और वो इक्विवेलेंस रिलेशन आएगा मतलब कहने का मतलब वो रिफ्लेक्सिव भी होगा, सिमेट्रिक भी होगा और ट्रांजिटिव भी होगा। तो हम लोग का फोर्टी एट का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ these. आप लोगों को फोर्टी वन से लेकर फोर्टी एट तक समझ में आया तो वीडियो को लाइक करके मुझे बता दीजिए, या फिर लाइव चैट जो चल रहा है उसमें भी आप लोग थंब अंगूठा दिखा के आप लोग बता सकते हो। ओके, फोर्टी नाइन क्या हम लोग का subset relation on a set of set is. देखिए जो सबसेट रिलेशन होता है हम लोग का क्या होता है, फर्स्ट ऑप्शन दिया हुआ है ए पार्शियल ऑर्डरिंग, सेकेंड दिया हुआ है ए एन इक्विवेलेंस रिलेशन, थर्ड दिया हुआ है ट्रांजिटिव एंड सिमेट्रिक ओनली, और फोर्थ दिया हुआ है ट्रांजिटिव एंड एंटी सिमेट्रिक। तो हम लोगों का इसका होगा ट्रांजिटिव, जो सबसेट रिलेशन होता है ना हम लोगों का वो ट्रांजिटिव एंड एंटी सिमेट्रिक होता है। तो फोर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी क्या हम लोग का एक रिलेशन दिया हुआ है, सेट दिया हुआ है वन टू थ्री फोर और एक रिलेशन दिया हुआ है। तो देखिए सबसे पहले तो आप लोगों का सेट ए दिया हुआ है वन टू थ्री फोर, तो आप लोगों को रिलेशन जो है उसमें आप लोगों को चेक करना होगा one one two two three three four four, ये सभी एलिमेंट होंगे तो वो रिफ्लेक्सिव होगा। तो देखिए वन वन तो है, टू टू तो है, लेकिन थ्री, थ्री थ्री भी है, लेकिन फोर फोर नहीं है, तो ये हम लोग का रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। तो जिस जिस ऑप्शन में रिफ्लेक्सिव बोल रहा है आप लोग उसको कट कर दीजिए। तो ऑप्शन नंबर ए तो इस हिसाब से कट हो गया क्योंकि ये रिफ्लेक्सिव है ही नहीं। ओके, अब देखिए हम लोग सिमेट्रिक देखेंगे। सिमेट्रिक कैसे देखते हैं, अगर देखिए थ्री फोर है तो फोर थ्री होना मस्ट है। तो आप लोग देखिए और रिलेशन जो डिफाइन है सबसे लास्ट में देखिएगा थ्री फोर है लेकिन फोर थ्री नहीं है, तो ये हम लोग का सिमेट्रिक भी नहीं है। देखिए आप लोग ये हम लोग का जो है रिफ्लेक्सिव भी नहीं है, ये हम लोग का सिमेट्रिक भी नहीं है। अगर बात की जाए ट्रांजिटिव का, तो देखिए ट्रांजिटिव का बात करेंगे तो टू थ्री के साथ है और थ्री टू के साथ है तो टू टू भी है, और देखिए टू वन के साथ है और वन वन के साथ है, टू वन के साथ है, वन वन के साथ है, तो हम लोग का टू वन के साथ है, हाँ वो तो है। इसी तरीके से आप लोग थ्री फोर का, तो फोर किसी के साथ है ही नहीं। अगर थ्री थ्री का देखते हैं तो थ्री टू के साथ है तो थ्री टू भी है, थ्री थ्री का थ्री वन के साथ देखते हैं तो थ्री वन भी है। तो देखिए आप लोग देख पाइएगा ऑप्शन नंबर देखिए रिफ्लेक्सिव तो है नहीं और सिमेट्रिक तो है नहीं, तो जो जो ऑप्शन आप लोग को बोल रहा है वो रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक है उसको कट कर दीजिए। तो ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर सी आप लोग कट कर चुके हैं। अब बचा आप लोगों को ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी। तो अब आप लोगों को चेक करना बाकी है वो ट्रांजिटिव है या फिर एंटीसिमेट्रिक। तो देखिए एंटीसिमेट्रिक क्या बोलता है, अगर थ्री टू है तो उसमें टू थ्री नहीं होना चाहिए, वो उसी को हम लोग बोलते हैं एंटीसिमेट्रिक। तो आप लोग देखिएगा इसमें थ्री टू है और टू थ्री भी है, तो ये हम लोगों का एंटी सिमेट्रिक हो गया। ओके सॉरी ये हम लोग का एंटी सिमेट्रिक नहीं हुआ, थ्री टू है तो टू थ्री नहीं होना चाहिए था लेकिन इसमें है, तो ऑप्शन नंबर डी भी कट कर दीजिए। तो देखिए आप लोग option number A, option number B और ऑप्शन नंबर डी कट कर चु-, कर चुके हैं, तो आप लोगों का आंसर फिफ्टी का ऑप्शन नंबर बी ही होगा। मैं कैसे लगाई आप लोग देखें ना, रिफ्लेक्सिव नहीं है, सिमेट्रिक और सिमेट्रिक भी नहीं है और एंटी सिमेट्रिक भी नहीं है, ऐसे चेक कर लिए हम लोग। और फिर हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टी का ऑप्शन नंबर बी टिक कर दिए। देखिए फिफ्टी वन क्या हम लोग का, if a relation R is reflexive then, देखिए अगर आर एक रिलेशन है जो कि रिफ्लेक्सिव है तो हम लोग उसका इंटरसेक्शन लेंगे इन्वर्सन, इन्वर्स के साथ, तो हम लोगों का क्या आएगा। तो देखिए अगर हम लोग उसके इन्वर्स के साथ आर हम लोगों का कोई रिफ्लेक्सिव है। ओके, तो हम लोग का आर कोई मतलब कि ए ए मान लिए और उसका इन्वर्स करेंगे, आर हम लोग का ए है उसका इन्वर्स भी क्या हो जाएगा हम लोगों का ए ही हो जाएगा। तो हम लोग दोनों का इंटरसेक्शन लेंगे तो हम लोगों का क्या आएगा, दोनों का इंटरसेक्शन हम लोगों का कॉमन आएगा ना, कुछ ए ए ही आएगा। अगर आर हम लोग के पास ए है, आर इनवर्स भी ए है, तो दोनों का इंटरसेक्शन लेने पे हम लोगों का कुछ ना कुछ तो आएगा ही। तो हम लोगों का जो वो फाइव के बराबर तो नहीं होगा, कुछ ना कुछ तो होगा ही। तो हम लोगों का फिफ्टी वन का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। ओके, बातें समझ में आई, फिफ्टी वन का ऑप्शन नंबर बी समझ में आया, बी होगा। ओके, फिफ्टी टू क्या हम लोग का, if a relation R is symmetric then, तो देखिए हम लोग का आर इज सिमेट्रिक है। देखिए आर अगर हम लोग का ए बी है और आर इनवर्स हम लोग का क्या हो जाएगा बी है। अगर दोनों में हम लोग कॉमन देखेंगे तो कॉमन हम लोगों को कुछ मिलेगा ही नहीं, अगर कॉमन कुछ नहीं मिलता तो उसी को तो हम लोग फाइव बोलते हैं। तो फिफ्टी टू का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। मैं आप लोगों को फिफ्टी टू तक बताई हूँ, किसी को किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट है तो आप लोग लाइव चैट में पूछिए या फिर कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। ओके, देखिए अब आगे क्या है। मैं देखिए आप लोगों का एग्जाम नज़दीक है, मुझे भी पता है, तो इसलिए मुझे पता है जल्दी से जल्दी सभी क्वेश्चन को कवर करने हैं, तो मैं आज आप लोगों को सेवेंटी तक कवर कर दूंगी। ओके, फिफ्टी थ्री क्या हम लोग का द डोमेन एंड रेंज। देखिए बस आप लोगों का एक काम है, जितने भी मैथ ऑनर्स के स्टूडेंट हैं, अगर आप लोगों को लग रहा होगा इस वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगी है और आप लोगों को पूरा एकदम हंड्रेड परसेंट सही बताया जा रहा है, हंड्रेड परसेंट सही खोजने में बहुत सारी मेहनत लगती है, तो आप लोगों का बस एक ही काम है, इस वीडियो को हर एक मैथ ऑनर्स के स्टूडेंट के पास पहुँचाना है। ओके, अगर आप सभी के सभी के पास पहुँचाने में कामयाब होते हैं तो फिर मेरा मेहनत करने का मकसद भी कामयाब हो जाएगा। ओके, तो 53 क्या हम लोग का the domain and range are same for, domain and range same किस फंक्शन के लिए होता है? पहला ऑप्शन है कांस्टेंट फंक्शन, दूसरा है आइडेंटिटी फंक्शन, तीसरा है एब्सोल्यूट वैल्यू फंक्शन और चौथा है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। तो हम लोग का the domain and range are are same for identity function होगा। तो 53 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। देखिए 54 क्या है, देखिए 54 क्या, let Z denote the set of integer, define f is the function of Z to Z by f x equal to x by two if x is even, और एक्स एक्स बाई टू है तो एफ एक्स इज इवन और एक्स है इफ एक्स इज ऑड, तो देन एफ क्या होगा। फर्स्ट दिया हुआ है onto but not one one, second दिया हुआ है one one but not onto, third दिया हुआ है वन वन एंड ऑन टू और फोर्थ दिया हुआ है neither one one not onto. तो देखिए ये हम लोग का ऑन टू होगा बट वन वन नहीं होगा। तो 54 का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। देखिए 56 क्या हम लोग का to have inverse of the function f is, तो हम लोगों से पूछा पूछ जा, पूछा जा रहा है जो हम लोग का एफ इनवर्स होगा, अगर हम लोग का इनवर्स हो पा रहा है तो मतलब एफ क्या है। तो देखिए मैं आप लोग को बता दूं, अगर किसी भी फंक्शन का आप लोग इनवर्स निकाल पा रहे हो मतलब वो हम लोग का एक वन वन ऑन टू फंक्शन है, और वन वन ऑन टू के जगह पे बहुत बहुत मतलब कि बहुत एग्जाम में या फिर आप लोग के आप लोग के एग्जाम में भी ऐसा वन वन ऑन टू के जगह पे आप लोग को बाइजेक्टिव लिख के भी आ सकता है, तो आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा। ओके, वन वन ऑन टू को हम लोग बाइजेक्टिव के नाम से भी जानते हैं। तो हम लोग का जो एफ अगर वन वन ऑन टू है मतलब बाइजेक्टिव है तभी उसका इन्वर्स एग्जिस्ट करता है। तो 55 का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ओके, देखिए 56 क्या आप लोगों को, if f is the function of R to R is defined by f x equal to x square plus one, then the value of f inverse seven, sorry f inverse seventeen and f inverse three are respectively. तो देखिए आप लोगों को एफ एक्स दिया हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस वन और आप लोगों को एफ इनवर्स पूछ रहा है। ओके, तो देखिए वाई इक्वल टू है एक्स स्क्वायर प्लस वन, तो हम लोग का एक्स के टर्म में निकाल लेंगे वो वैल्यू, वही और f x equal to y मान लेंगे तो एक्स इक्वल टू हम लोगों का हो जाएगा एफ इनवर्स वाई। इतना तो समझ में आया आप लोगों को। देखिए यहाँ y equal to x square plus one दिया हुआ है ना, तो आप लोगों को एक्स को वाई के टर्म में लिखना है। तो हम लोग का एक्स को वाई के टर्म में क्या हो जाएगा, तो y equal to x square plus one है, तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, वाई माइनस वन। तो हम लोग का एक्स क्या हो जाएगा, root under y minus one. और हम लोगों से पूछा जा रहा है एफ इनवर्स सेवनटीन, मतलब एफ इनवर्स वाई जो है हम लोग का वाई सेवनटीन के बराबर है। तो हम लोग का यहाँ से क्या हो जाएगा, रूट अंडर हम लोग का क्या आया था, y minus one, y minus one मतलब seventeen minus one, seventeen minus one मतलब रूट अन-, रूट अंडर के अंदर ही जो टर्म चल रहा है ना एक्स, ओके, तो seven, root under seventeen minus one, तो root under sixteen, root under sixteen मतलब क्या आएगा हम लोग का बाहर निकल के फोर और माइनस फोर। तो हम लोग का पहले एफ इनवर्स सेवनटीन पूछा था, तो हम लोग का फोर और माइनस फोर सबसे पहला में देख लीजिए ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। और दूसरा हम लोग को एफ इनवर्स थ्री निकालना था, ओके, तो एफ इनवर्स थ्री निकालिएगा तो क्या हो जाएगा, y equal to x square plus one है, तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा आप लोग का y minus one, root under y minus one, root under y के जगह पे हम लोग थ्री, थ्री लेंगे तो थ्री माइनस वन मतलब रूट अंडर टू, तो रूट अंडर टू हम लोग का एक इरेशनल नंबर आया, ओके। और हम लोगों में जो रिलेशन डिफाइन किया गया हुआ था वो हम लोगों का क्या डिफाइन किया गया था, रियल नंबर का। आ, हम लोगों का क्वेश्चन 56 का ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। आप लोग एफ इनवर्स सेवनटीन से भी सिर्फ देख सकते हो। देखिए 57 क्या आप लोगों का, if a is the function of, if a is the function a sorry if a is function from B is a bijection function then f inverse of. देखिए अगर ए से बी आप लोगों का बाइजेक्शन है तो हम लोग का एफ इनवर्स ऑफ क्या होगा, तो हम लोगों का होगा इसका आइडेंटिटी मैट्रिक्स, मतलब 57 का ऑप्शन नंबर डी जो होगा ना वो करेक्ट होगा, F inverse of identity matrix. Sorry I A जो है ना 57 का ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। 58 क्या हम लोग का, let f is the function of R B D, देखिए 57 का हम लोग का ऑप्शन नंबर डी है। 58 क्या हम लोगों का, let f is the function of R to R be defined by F x equal to x plus two, तो इसमें एक्स लेस देन और इक्वल टू माइनस वन के है और एक्स स्क्वायर हम लोग का माइनस वन से लेके वन तक है और टू माइनस एक्स है हम लोग का एक्स ग्रेटर देन वन। तो आप लोग को ये जो वैल्यू दिया हुआ है ना, तो जैसे अगर माइनस में लेना है, माइनस वन से छोटा टर्म लेना है तो आप लोग ऊपर वाला वैल्यू का यूज कीजिएगा। माइनस वन से वन के बीच का कोई टर्म लेना है तो आप लोग बीच वाला टर्म का यूज कीजिएगा और वन पॉइंट फाइव लेना है तो नीचे वाला का। तो देखिए minus one point seven five लेना है तो सबसे फर्स्ट वाला का यूज करेंगे तो हम लोग का क्या हो जाएगा वहाँ पे minus one point seven five plus two, उसके बाद plus f of zero point five, zero point five हम लोग का माइनस वन से वन के बीच में आता है तो हम लोग बीच वाला टर्म करेंगे मतलब एक्स स्क्वायर, तो मतलब जीरो पॉइंट फाइव का स्क्वायर, उसके बाद plus f equal to one point five है तो हम लोग देखेंगे सबसे थर्ड वाला, तो टू माइनस एक्स मतलब two minus one point five. तो हम लोग का जब हम लोग इस तीनों को सॉल्व करेंगे तो हम लोगों का आंसर जो आएगा वो वन आएगा, मतलब ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। कैसे हुआ समझ में आया आप लोगों को? F, f minus one point seven five जो बोल रहा है ना, तो आप लोग फर्स्ट इक्वेशन में डालिएगा। सेकेंड बोला f equal to zero, zero point five, तो वो आप लोग सेकेंड इक्वेशन में डालिएगा। और थर्ड बोल रहा है आप लोगों को एफ, एफ इस एफ जो है हम लोग का वन पॉइंट फाइव है वो थर्ड में डालिएगा। उसके बाद तीनों इक्वेशन में ये सभी वैल्यू डाल के आप लोग ऐड कर लीजिएगा तो आप लोग का ऑप्शन नंबर सी जो होगा वन वो करेक्ट आएगा। तो आप लोग को समझ में आ गया फिफ्टी एट नंबर, तो लाइक करके एक बार बता दीजिएगा। फिफ्टी नाइन क्या है हम लोग का, the function f is the function of N to N define by f x equal to two x plus one. तो वाई, तो हम लोगों को क्या ब-, बोल रहा है, तो देखिए हम लोग का जो फिफ्टी नाइन नंबर है f x equal to two x plus one, तो आप लोगों को इंजेक्शन और सर्जेक्शन क्या होता है मैं बता देती हूँ आप लोगों को। इंजेक्शन जो होता है हम लोगों का, इंजेक्शन मतलब होता है वन वन और सर्जेक्शन मतलब होता है ऑन टू। इंजेक्शन मतलब होता है वन वन और सर्जेक्शन मतलब होता है ऑन टू। और इंजेक्शन मतलब वन वन हम लोग कैसे चेक करते हैं, वन वन चेक करने का तरीका है हम लोग को f x one equal to f x two करके। तो आप लोग f x one equal to f x two की जगह तो क्या आ जाएगा two x one plus one equal to two x two plus one. तो हम लोग का वन से वन कट जाएगा, टू से टू कट जाएगा, तो हम लोग का x one equal to x two आ गया। तो अगर हम लोग f x one equal to f x two रखते हैं तो implies that x one equal to S two x two आ जाता है, तो मतलब वो हम लोग का इंजेक्शन होगा। तो ऑप्शन नंबर सी तो करेक्ट है। उसके बाद हम लोग और सर्जेक्शन पे भी चेक कर लेते हैं, तो आप लोग चेक कीजिएगा ये ऑन टू है या नहीं, तो हम लोगों का ये ऑन टू भी है, तो ये इंजेक्शन भी है और ऑन टू भी है। तो इस हिसाब से इसका अगर बाइजेक्शन कोई ऑप्शन रहता है ना तो हम लोगों का करेक्ट होता है। तो फिफ्टी नाइन का हम लोग ऑप्शन नंबर डी पे डी करेक्ट करेंगे। डी करेक्ट क्यों करेंगे, देखिए ये इंजेक्शन भी है और साथ में सर्जेक्शन भी है। तो अगर कोई भी ऑप्शन बाइजेक्शन का रहता है, मतलब बाइजेक्शन मतलब होता है इंजेक्शन भी है और सर्जेक्शन भी है, तो हम लोगों का करेक्ट हो जाता है। अगर वन वन ऑन टू करके रहता है तो वो हो जाता है। तो इसका हम लोग ऑप्शन नंबर डी करेक्ट करेंगे क्योंकि हम लोग का कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं दिया हुआ है। ए और सी दोनों करेक्ट है। अगर डी में बोथ रहता, अगर बी में बोथ रहता ए एंड सी, तो वो भी हम लोग का करेक्ट हो जाता। मेरा बस समझाना यही है कि ये जो फंक्शन दिया हुआ है f x equal to two x plus one, ये हम लोग का इंजेक्शन और सर्जेक्शन दोनों है, मतलब ये वन वन भी है और ऑन टू भी है। बस इसके अलावा मुझे कुछ नहीं समझाना है। आप लोग ऑप्शन अपने अपने हिसाब से ऑप्शन हम लोग का इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, none of these. Okay, देखिए सिक्सटी नंबर क्वेश्चन क्या हम लोग का, if a set has n elements then number of function that can be defined from A into A. तो हम लोग का इसका नंबर ऑफ फंक्शन पहले तो ए क्रॉस ए में निकालेंगे, तो ए क्रॉस ए में हम लोग का एन है और हम लोग का ए एलिमेंट्स एन एलिमेंट, तो नंबर ऑफ फंक्शन हम लोग का हो जाएगा n to the power n. Option number C जो होगा ना वो करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी का। तो देखिए फिफ्टी नाइन का आप लोग ए और सी दोनों को करेक्ट कर लीजिए या फिर फिफ्टी नाइन का डी कर लीजिए, आप लोगों की मर्जी, ओके। और सिक्सटी का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट कर लीजिए। तो मैं आप लोगों को क्वेश्चन नंबर फोर्टी से लेकर क्वेश्चन नंबर सिक्सटी तक आप लोगों को बताए। देखिए मैं आप लोगों को इससे ये पूछना चाहती हूँ, आप लोगों को सिर्फ वीडियो, वीडियो मतलब कि जितना भी कमेंट आता है बस दो तीन स्टूडेंट को छोड़ के सभी बस जल्दी करवाइए जल्दी करवाइए, वीडियो कैसा लगता है, कुछ इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, ये सभी तो बताया कीजिए ना। तो सिर्फ नेक्स्ट वीडियो लाइए, नेक्स्ट वीडियो लाइए, यही कमेंट आता है। एक दो स्टूडेंट ही बोलते हैं कि हाँ वीडियो ठीक है या फिर किसी भी प्रकार का कोई इंप्रूवमेंट चाहिए। देखिए फिर सिक्सटी का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, ओके। सिक्सटी वन क्या हम लोग का, if f is the function of Z to Z be define as f x equal to x square, x belongs to Z, then function is. तो देखिए f x equal to x square है तो हम लोग का ये कौन सा फंक्शन होगा, तो आप लोग को क्या करना होगा, तो देखिए आप लोग को अगर आ, मैं एक एग्जांपल से बताती हूँ, अगर आप लोग एक्स माइनस टू लेते हो तो इसका एक्स स्क्वायर करो, करोगे तो क्या आएगा, कीजिएगा तो क्या आएगा, आप लोगों को माइनस टू का स्क्वायर कीजिएगा तो फोर आएगा। अगर आप लोग प्लस टू लेते हैं तो फिर भी स्क्वायर कीजिएगा तो फोर ही आएगा। तो आप लोगों को दो वैल्यू के लिए एक ही मिल गया, तो ये तो हम लोग का वन वन तो नहीं होगा, वन वन नहीं होगा। वन वन को हम लोग एक और नाम से जानते हैं इंजेक्शन, तो इंजेक्शन तो नहीं होगा। तो आप लोग सिक्सटी वन का ऑप्शन नंबर बी को कट कर दीजिए। अब बात रही सर्जेक्शन की, तो अब इसको चेक कर लेते हैं, y equal to x square है तो हम लोगों का एक्स स्क्वायर जो है तो एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, रूट अंडर वाई, तो वाई का हम लोगों का वैल्यू होगा ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो, सभी के सभी करेक्ट होंगे। तो हम लोग और यहाँ पे देखिए ऑन टू देखने के लिए हम लोगों को देखना होता है कोडोमेन और रेंज बराबर है कि नहीं। कोडोमेन जो ये आप लोगों को फंक्शन डिफाइन किया हुआ है जेड टू जेड मतलब इंटीजर से इंटीजर है, वही हम लोगों का कोडोमेन होता है, ओके। तो कोडोमेन हम लोग का जेड है और हम लोग इसको सॉल्व किए, इसका रेंज निकालें तो y equal to x square मतलब x, x equal to root under y, तो हम लोग का ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो सभी पॉसिबल है। तो सिक्सटी वन का आप लोगों को देखिए, तो सिक्सटी वन का हम लोग का जो कोडोमेन है वो हम लोग का जेड दिया हुआ है, लेकिन हम लोग रेंज निकाल रहे हैं तो हम लोग का सिर्फ ग्रेटर देन और इक्वल टू ही जीरो आ रहा है, लेस देन वाला तो आ ही नहीं रहा है। और हम लोग को जो फंक्शन डिफाइन किया हुआ है इसमें तो जेड सीधा बोल दिया हुआ है, मतलब इंटीजर, इंटीजर तो माइनस टू माइनस थ्री भी होता है, समझ में आया, इंटीजर तो माइनस टू भी होता है ना, लेकिन इसमें हम लोग जो रेंज निकाल रहे हैं वो तो हम लोग को ग्रेटर देन और equal to zero, greater than zero से बड़ा आ रहा है सही वैल्यू या फिर जीरो के बराबर, ना कि हम लोगों को माइनस में कोई वैल्यू आएगा। तो हम लोग का सिक्सटी वन का ना ही इंजेक्शन है और ना ही सर्जेक्शन है, और इंजेक्शन और सर्जेक्शन दोनों नहीं है तो बाइजेक्शन कहाँ से होगा, बाइजेक्शन तो उसी को बोलते हैं जब इंजेक्शन और सर्जेक्शन दोनों होता है तो। तो सिक्सटी वन का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा।
देखिए 62 क्या हम लोग का, if f x and g x are defined on domain A and B respectively then domain of f x plus g x is. तो हम लोगों का डोमेन जो होगा वो हम लोगों का ए इंटरसेक्शन बी हो जाएगा इसका। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा 62 का। देखिए 63 क्या है हम लोगों को, देखिए ये वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, मेरा बहुत आवाज़ जाता है इससे, बहुत बोलने में मेहनत लगता है। आप लोग का बस एक ही काम है, अगर Maths honours के जितने भी स्टूडेंट हैं सभी के पास इस वीडियो को पहुंचा दीजिएगा तो मेरा बनाने का मकसद सफल हो जाएगा और मेरा मेहनत का फल भी मिल जाएगा। ओके, तो आप लोग बस शेयर कीजिएगा। अब मैं आप लोग को एक सौ चालीस तक करवा दी, आज हम लोग तीस कर लिए तो एक सौ सत्तर तक कर, कर लिए। और आज ही शाम में मैं आप लोग कोशिश करूँगी सेवेंटी वन से लेकर हंड्रेड तक और हंड्रेड से लेकर थर्टी तक ऐसे करके वीडियो बनाने का जल्दी जल्दी आप लोगों का कंप्लीट करवाने की कोशिश करूँगी। मुझे पेपर वन भी कंप्लीट करवाना है आप लोगों को, पेपर टू भी कंप्लीट करवाना है, गेस पेपर का भी ट्रिगोनोमेट्री बाकी है, ट्रिगो कंप्लीट करवाना है, फिर गेस पेपर का पेपर टू बनवाना है, मुझे भी बहुत कुछ करवाना है, तो जल्दी जल्दी करना ही पड़ेगा। ओके, देखिए हो पाता है तो करूँगी, नहीं तो छोड़ दूँगी। देखिए सिक्सटी थ्री क्या हम लोगों का एफ एक्स इक्वल टू है x square plus two x minus three and g x है थ्री एक्स माइनस फोर। तो हम लोग का गॉफ एक्स निकालना है। गॉफ एक्स कहने का मतलब होता है g is the function of f x. तो आप लोग जी लिखिए और एफ एक्स के अंदर एफ एक्स क्या हम लोग का x square plus two x minus three, और आप लोग क्या कीजिएगा थ्री एक्स माइनस फोर है ना, तो आप लोग एक्स के जगह पे x square plus two x minus three रखिए, उसके बाद जो वैल्यू आएगा वही आंसर होगा। क्या करना है देखिए थ्री एक्स माइनस फोर है ना, तो आप लोग को एक्स के जगह पे x square plus two x minus three रखना है, तो आप लोग उसको रख लीजिएगा और सॉल्व कीजिएगा तो आप लोगों को आएगा three x square plus six six x minus thirteen, मतलब सिक्सटी थ्री का ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो करेक्ट होगा। ओके, अब चलिए हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर के पास। सिक्सटी फोर देखते हैं। सिक्सटी फोर क्या हम लोग का f is the function of x to y be a mapping and a b are subset of Y, then f inverse y minus a. तो देखिए हम लोग का क्या होगा, f inverse y minus a है तो हम लोग इसको लिख सकते हैं f inverse y minus f inverse a. क्या लिख सकते हैं हम लोग इसको, f inverse y minus f inverse a. और एफ इनवर्स वाई हम लोग को, एफ इनवर्स वाई को हम लोग लिखते हैं x. Okay, f inverse y को हम लोग लिखते हैं एक्स, तो हम लोग का x minus f inverse a, मतलब क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव क्या है, if f is, if f is the function of x to y be a mapping and a b are subset of y, then f inverse y minus b. तो f inverse y minus b को हम लोग लिख सकते हैं f inverse y minus f inverse b. तो हम लोग एफ इनवर्स वाई को लिख सकते हैं x, x minus f inverse b. तो हम लोग का x minus f inverse b option number A correct हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव का। मैं आप लोग को जितना भी बता रही हूँ हंड्रेड परसेंट करेक्ट बता रही हूँ। ओके, आप लोग को भी दिख रहा होगा, आप लोग सॉल्व कर रहे होंगे तो आप लोग को भी वही आ रहा होगा जो मेरा आया है। अगर एक दूसरा में आप एक एक दो क्वेश्चन में आप लोगों का कुछ और आ रहा है, मेरा कुछ और आ रहा है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा ताकि मैं उसको फिर से चेक करूँगी, क्योंकि मुझे कहीं बोलने में गलती हो गया होगा, हो सकता है मुझसे गलती हो जाता है कभी-कभी, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा ना, तो मैं देखूंगी उस क्वेश्चन को फिर से, उसके बाद अगर जो मुझे लगेगा कि हाँ मैं गलत बोल दी तो मैं आप लोग को बता दूंगी हाँ मैं गलत बोल दी, आप लोगों का ही सही है, ऐसा करके मैं कुछ बता दूंगी आप लोग को। ओके, अगर सही होगा तो फिर आप लोग को बता दूंगी, देखिए ऐसे ऐसे करके ये सही हुआ। ओके, आप लोग कॉन्सेप्ट भी क्लियर कर दूंगी। सिक्सटी सिक्स के हम लोग का if f and g are two function from R to R defined as fx equal to x plus 2 and gx equal to 1 by x square plus 1। तो देखिए हम लोग को इसमें क्या फॉग एक्स पूछता है तो हम लोग को निकालते हैं f is the function of gx। अगर मैं फॉग एक्स निकाली तो इसमें जितना भी ऑप्शन था ना वो कोई करेक्ट नहीं है, और इसमें पूछा, पूछ रहा है हम लोग को f inverse of gx, तो हम लोग को एफ इनवर्स निकालना है किसका, जी एक्स का। तो जी एक्स हम लोग का है one by x square plus one, तो हम लोग का वाई इक्वल टू है one by x square plus one, तो हम लोग का यहाँ से क्या आ जाएगा, यहाँ से आप लोग सॉल्व कीजिएगा तो आप लोगों को आएगा y x square plus y, y equal to है one by x square plus one, तो हम लोग का यहाँ से आएगा y x, a y x square plus y equal to one, तो आप लोग का यहाँ से एक्स स्क्वायर का वैल्यू आएगा one minus y upon y. तो हम लोग का देखिए इसका आप लोग इसमें क्वेश्चन ही कुछ गलत दिया होगा, ये हम लोगों से पूछना चाह रहा होगा फॉग एक्स का वैल्यू। ओके, लेकिन इससे हम लोग का F inverse O G X करके लिखा गया, या फिर पता नहीं क्या पूछना चाह रहा है, या फिर मैं क्वेश्चन समझ ही नहीं पा रही हूँ। फॉग एक्स ही लिखना होगा या फिर F inverse of G X लिखना होगा। तो F inverse of G X जब हम लोग लिखेंगे तो हम लोगों का ये तो सही नहीं होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स जो मैं बनाई तो मुझे two x square plus three divided by x square plus one आया था, तो सिक्सटी सिक्स का ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो करेक्ट होगा, नन ऑफ these. देखिए सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन क्या हम लोगों का, इफ क्यू इज क्यू से क्यू डिफाइन है by f x equal to two x plus three for such that x belongs to Q and is one one onto then F inverse. तो देखिए यहाँ बोल रहा है वन वन ऑन टू, मतलब वन वन ऑन टू है तो एफ इनवर्स तो एग्जिस्ट करेगा। तो इनवर्स का कैसे हम लोग निकालते हैं, देखिए इसमें f x f x equal to two x plus three है, मतलब y equal to two x plus three दिया हुआ है। ओके, अगर y equal to two x plus three दिया हुआ है तो ये y के टर्म में जो है ना वो हम लोग को करना क्या है, x को y के टर्म में चेंज कर देना है। तो y equal to two x plus three है तो हम लोग x का जो है, x का वैल्यू निकालेंगे यहाँ से, जो x का वैल्यू आएगा वही हम लोग का एफ इनवर्स हो जाएगा। तो y equal to two x plus three है तो हम लोग का टू एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, y minus three, तो x हम लोग का क्या हो जाएगा y minus three by two. तो सिक्सटी सेवन का ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। समझ में आया? देखिए सिक्सटी, अगर आप लोगों को सच्ची में समझ में आया, देखिए आप लोग बस वीडियो को शेयर कीजिएगा, उसके बाद आप लोगों के लिए बहुत कुछ आएगा। पूरा गेस पेपर आप लोगों को set theory, matrices, theory of equation सभी का गेस पेपर, वीडियो सॉल्यूशन इतना डिटेल में एक्सप्लेन करके मैं बताई हुई हूँ। अगर आप लोग देखे होंगे तो आप लोगों को पता होगा उसका इंपॉर्टेंस क्या है, मैं कितने अच्छे से बताई हुई हूँ। मैक्सिमम क्वेश्चन तो आप लोग के एग्जाम में आएगा गेस पेपर से ही, इससे तो कम ही आएगा मॉडल पेपर से।
सिक्सटी एट, लेकिन फिर भी इंपॉर्टेंट है बहुत, इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ। सिक्सटी एट क्या है, two set A and B are said to be equivalence if. देखिए two set A and B को इक्विवेलेंस होगा कब, जब A is the subset of B होगा और B is the subset of A होगा। सेकेंड ऑप्शन है there exist one one into function F is the function of A to B, और थर्ड है there exist one one onto mapping A is the function of A to B, और देखिए बी में सिर्फ वन वन है और सी में वन वन ऑन टू बोल रहा है, डी में नन ऑफ दिस। तो हम लोगों का सिक्सटी एट का ऑप्शन नंबर ए जो होगा ना वो करेक्ट है, A is the subset of B and B is the subset of A होगा, तो हम लोग का इक्विवेलेंस रिलेशन हो जाएगा। सिक्सटी नाइन क्या है, देखिए सिक्सटी नाइन है numerically equivalence of set is. तो देखिए सिक्सटी नाइन आप लोगों का होमवर्क क्वेश्चन है, आप लोग सिक्सटी नाइन आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, जो स्टूडेंट सबसे पहले सिक्सटी नाइन बताएगा ना उसको उसका नेक्स्ट वीडियो में उसका नाम लिया जाएगा। ओके, सेवेंटी नंबर क्वेश्चन क्या है हम लोगों का, if a finite set of element is added to an enumerable set the resulting set is. तो फर्स्ट हम लोग का दिया हुआ है इन्यूमरेबल, देखिए सिक्सटी नाइन एकदम ईजी है तो आप लोग बताइएगा, देखते हैं कौन बताता है पहले। If a finite set of element is added to an enumerable set, the resulting set is. First option है इन्यूमरेबल, सेकेंड है नॉट इन्यूमरेबल, थर्ड है both A and B, fourth है नन। देखिए if a infinite set of element is added to an enumerable set, तो अगर इनफाइनाइट सेट है अगर उसको हम लोग एडेड करते ऐड करते हैं तो हम लोग का जो रिजल्टिंग आएगा तो वो भी हम लोग का जैसे फाइनाइट सेट था हम लोग उसको ऐड क्या किए है, क्वेश्चन क्या है, if a finite set of element is added added to an enumerable set, तो रिजल्टिंग भी जो आएगा ना हम लोग का वो भी इन्यूमरेबल ही आएगा। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए आज के वीडियो में मैं आप लोगों को 41 से लेकर 70 तक बताई। आप लोग इस वीडियो को जितना ज़्यादा शेयर कीजिएगा उतना ही जल्दी आप लोगों को 71 से लेकर 100 तक मिल जाएगा। आप लोग पे डिपेंड करता है वीडियो कब आएगा। ओके, तो आप लोगों को करना है क्या है, आप लोगों को इस वीडियो को सभी मैथ ऑनर्स के स्टूडेंट कहीं से भी हो कहीं भी हो आप लोगों को सभी के पास पहुंचाना है जितने भी मैथ ऑनर्स के स्टूडेंट हैं। तो चलिए मैं वीडियो को यहीं पे समाप्त करती हूँ। कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आप लोगों के कमेंट सेक्शन से ही मुझे पता चलता है मैं मैं वीडियो कैसा बना रही हूँ और मुझे अपने आप में क्या इंप्रूव करने की ज़रूरत है। तो चलिए thanks for watching my video and thanks for coming SUPRIYA EDUCATION HUB। Okay bye, take care, पढ़ाई करते रहिएगा, आप लोगों का एग्जाम बहुत नज़दीक है। Okay bye.